का कि आ अभी collar छन ठी तो प्रांजिस्टर के अभिलक्षाभ सेगे और ध्यान से समझेंगे इसमें तीन पार्ट है टीन बाग में है हमने सारा डायग्राम में इसे में बना लिया है सब कि गॉस्स डायाग्राम का ही कमाल है तो हम लोग इसको अच्छे से संजेंगे डायाग्राम की ही मदश call ठीक तो। ट्रांजिस्टर GET लक्षन होता क्या है वास्तों में युद्यण दंभाक cdhara का अधार क्थाऊतर हें अप Aliya कि निवेशी धारा बताता है यह आप ऐसे भी बोल सकते हैं कि जैसे आई भी करेक्टरिस्टिक हमने बहुत जगों पर पुरूप किया है वहाँ पे निकाला भी है तो क्या होता है कि जब भी हम बोल्टेज और धारा के बीच में बैरेशन देखते हैं बोल्टेज के बदलने से धारा कैसे कैसे बदलती है यह जिस भी मतलब विधा में हम देखते हैं वहाँ पे हमारा क्या होता है वह हमारा अभिलक्षण वक्र ही होता है उस चीज का तो बहुत जगों पर हमको जैसे आपने ओम के नियम में भी देखा होगा तो उसी तरह से यहा बार क्या करेंगे एक बार जो हमारा बी सी बैटरी रहेगा अभी हम बात करेंगे बी सी क्या है तो बी सी जो बैटरी रहेगी उसके साथ करेंट का बैरेशन देखेंगे और उसके बाद में फिर हम एक बार जो है आई भी का जो है बीवी के साथ बैरेशन देखेंगे तो इ दूसरा कहते हैं निर्गत अभिलक्षण और तीसरा हमारा होता है, अनतरन अभिलक्षण यहां हम इसको इस तरहते भी कि निवेशी अभिलाच्छनिक वक्र, निर्गत अभिलाच्छनिक वक्र, अंतरण अभिलाच्छनिक वक्र, ठीक है, तो ये तीनों पार्ट हम देखने वाले हैं, और बहुत ही आसानी से इसको हम समझेंगे, ठीक, सबसे पहले हमें, मैंने जैसे आपको बताया कि अभिलाच् किस तरह से बदलता है धारा को बढ़ाने पर बोल्टेज बदलता है और फिर बोल्टेज को बढ़ाने पर धारा किस तरह से बदलती है तो यही बाइरेशन जो वक्र बताता है वह क्या कहलाता है ट्रांजिस्टर का अभिलाचनिक वक्र कहलाता है तो इतनी चीज अगर आपकी ब्यवस्थित करना होता है वो pattern हमने आपको यहां पे दिखाया हुआ है क्या क्या चीजे चाहिए जैसे हम यह असल में क्या है यह एक experiment है ध्यान से समझेगे इसको experiment की ही तरह समझो physics की तरह मतलब आपको इस तरह बहुत परेशान होने के आ सकता नहीं है यह खतरनाक सफीगर देख करके पर डर जाओ है तो अब आपको क्या करना है कि ध्यान से यह experiment है और experiment करने में हमको क्या करना होता है हमें चरण अपनाने होते हैं कि पहले हम किस चीज को किस चीज से जोड़ेंगे फिर उसके बाद में क्या करेंगे, ऐसे ही experiment में चरण होते हैं, step होते हैं, तो ऐसे ही हमको पहला step क्या करना है, हमको पहला step जो जो हमारे पास बस्तुएं हैं, जो भी हमारे पास devices हैं, उनको हम क्या करेंगे, एक बाद सबको connect करेंगे, ठीक, तो सबसे पहले हमको चाहिए कि NPN transistor चाहिए विकॉज हम लोग यहाँ पर जो है उभैनिस्ट उत्सरजग उभैनिस्ट उत्सरजग का जो है अब लाच्छनिक वक्र यहाँ पर NPN उभैनिस्ट उत्सरजग का जो है हम लोग यहाँ पर अब लाच्छनिक वक्र खींच रहे हैं तो इसलिए हमने इन पीएन ट्रांजिस्टर सबसे पहले ले लिया ठीक उसके बाद में हमको क्या करना है उसके बाद में हमको जो है दो बैटरी लेनी है और दोनों बैटरीयों को हमें इस तरह से कनेक्ट करना आप देखो पहले यह जी तो है यह फीगर है ही लेकिन इसके साथ साथ हम एक इसका जो है समझिए कि एक तरांकर हम बोले तो duplicate figure हम बनाएंगे उसके माध्यम से इसको समझने की कोशिस करेंगी कैसे ये चीज होता है ध्यान से देखिए जैसे हमने लास्ट टाइम में आपको NPN ट्रांजिस्टर बताया था तो NPN ट्रांजिस् तो NPN हमने ऐसे बना दिया अब NPN में तीन टर्मिनल हो गए लोग तीन टर्मिनल हो गए अब NPN ट्रांजिस्टर चाहें NPN हो चाहें PNP हो इसमें जो पहली संधी होती है चाहें NPN है तो NPN संधी और PNP है तो PN संधी वो हमेशा कैसी होती है अग्रदिसिक होती है इसमें भ संदी जो रहेगा यह अपना रहेगा अग्रदिसिक और इसको अग्रदिसिक अगर हमें बनाना है तो यन टाइप को क्या करेंगे निगेटिव टर्मिनल से जोडेंगे और पी टाइप को प्वास्टिव टर्मिनल और करना तो नीगेевой को हमेपको से जोड़ना और इस तरह से हम और नीगेटिव को जो है पॉस्टीव से जोड़ना होगा तो यह पॉस्टीव हमने इसको दोठी लगा हुआ है दोठी इमिटर जोकि इसको देखने में जो थोड़ा भड़काऊं बना दे रहा है आपके पास सिंपल सा देखिए यह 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 संदी रहेगा पी आसंदी वाला ये वाली जो संदी रहेगी इसको हमें किस से जोड़ना रहेगा हमको पश्चिदिसिक जोड़ना रहेगा ठीक अगर इतना चीज किलियर हो गया तो यह जो डूबलीकेट हमेटर यह रहा बेस से रहा क्लेक्टर चूंकि हमको क्या करना है हमने यहां पर जो भी यह एपिन ट्रांजिस्टर का वक्र कीचने के लिए कहा थो इसमें कामन एपिन बिन्यास कांफिग रेज्चन वाला इर न पीजेशन हमने यह प्या जोड़ना होगा और emitter को ही हमें output के साथ भी जोड़ना होगा ठीक तो यह चीज करने के लिए हम करेंगे क्या सबसे पहले देखिए हम ने जो है जो इस तरफ हमने बैटरी ली थी इस तरफ जो हमने बैटरी इसी इसी फीगर से हम इसको लेट करके आपको बता रहे है हमने जो यहां पर बैटरी लिया था वह सको हमने नाम दिया वी इसको कहा हैり सीश हम कर बैटरी선 बीच में बोल्टेज है क्ळाएं एमेटर और गीमें फीच म देखे एमईटर और कल्वे बीच में ही तो ग्हें लगी हुई है 員ंदिश हमने यहाँ पर एक oh one रिकॉज ये इसको कह दिया बस इसका इतना ही काम रहेगा इसका इतना ही काम रहेगा की यह इस बैटरी से बोल्टेज इंदर transfer हो रहा है वो voltage कितना है ठीक दूसरी चीज़ है यहाँ पर यहाँ पर अगर यह चीज़ आप देख रहे हो तो यह और कुछ नहीं है यह वास्तों में आपका है real estate real estate मतलब आरियच है यहाँ पर यह real estate क्या करेगा real estate से हम किसी बैटरी के cell को किसी बैटरी का जो voltage होता है उस voltage को पूरे उसके राड पर जो real estate आपने देखा होगा तो real estate में एक राड होता है उस पूरे राड पर फैला सकते हैं और उस राड की मदद से हमने जो है पुल मिला के इतना जो फीगर है ये इतना जो आपको दिख रहा है ये पूरा आपको बस इतना ही बतायेगा कि जो बैटरी BCC लगी हुई है उसके बोल्टेज को हम इसकी मदद से घटा बढ़ा सकते हैं तो इसमें आपको परेशान होने की आव सकता नहीं है ये बैटरी जो हमने लगाई है BCC जो बैटरी हमने यहां पर बताया ना वो बैटरी के बोल्टेज को कंट्रोल करने के लिए हमें इतना विवस्था देना पड़ा है और ये रही बात ये है आपका बोल्ट मीटर एक लग में बतायेगा कि इतनी धारा इसमें जा रही है वह मिली अमीटर क्या करेगा इसमें जो बैने वाली धारा है उसको मेजर करेगा ठीक तो ये वाला ये वाला परेशान होने की आवसकता नहीं है ये आपका बोल्ट मीटर है समांतर करम में लगा देंगे ये अमीटर है चीज इधर भी है समझ रहो ना अपने पास एक जो यह बैटरी थी इसको हमने नाम दिया BBB और उसके बाद में हमने यहाँ पर इसके पैरलल में एक बैटरी लगाया बोल्ट मीटर लगाया हुआ है BBE वो BBE क्यों कहा मैंने क्योंकि देखिए यह बेस और एमिटर के बीच में लगा हुआ है और बेस और एमिटर के बीच में कितना बोल्टेज अप्लाई हो रहा है उस बोल्टेज को बताएगा इसलिए BBE बोल दिये ठीक अब जैसे यह यहां पर काम कर रहा था सेम काम वो यहां पर करेगा ठीक और यहां पर जो मिली अमीटर जैसे हमने लगाय था यहां पर हम लगाएंगे माइक्रो अमीटर इस पाथ में हमारा current होगा वो बहुत कम होता है इसलिए हम यहाँ पर micro ammeter लगाएंगे आई भी current को measure करने के लिए ठीक तो इस तरह से अपना यह पूरा का पूरा circuit diagram बन गया है circuit diagram अगर आपने ब्योस्टी डंग से बना लिया तो सारी चीज़ें हम प्राप्त कर सकते है transistor का जो हमारा अभिलक्षन है उसमें निवेसी अभिलक्षन निर्गत और आंतर यह सारी चीज़ें हम find out कर सकते हैं बारी बारी से तो यह अपना क्या था यह हमने जो है circuit diagram बनाया मतलब कहने का यह कि हम जो current लेंगे उसको किस किस तरह से जोडेंगे यह अपना काम अभी यह complete हुआ ठीक अब अगर हमारा यह complete हो गया तो हम सबसे पहले देखते हैं निवेसी अभिलक्षन क्या होता है ठीक निवेसी अभिलक्षन देखने के लिए हमको करना क्या होगा भाया हमको सबसे पहले सबसे पहला काम क्या है कि BCC को एक fix एक certain voltage पर fix कर देना मतलब वह certain voltage मैं ले ले रहा हूं मैं certain voltage पहली बार में क्या कहता हूं कि मैंने एक volt पे BCC को fix कर दिया है देखो ध्यान से समझजिए हम लोग करने क्या वाले हैं हम लोग जो है निवेसी अभिलाच्छनिक वग्र खीचने वाले हैं कि सबसे पहले हमको क्या करना है कि हमको जो है ना जो बैटरी BCC है वहाँ पर यहाँ पर देखो अपने पास J2, R2 है ना इन दोनों की मदद से हम लोग क्या कर लेंगे इसको जितने बोल्टेज पर मेरा मन करेगा उस बोल्टेज पर मैं फिक्स कर सकता हूँ तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा सबसे पहले BCE को हम एक बोल्ट पर फिक्स कर देंगे BCE हमारा रीडिंग कितना देना चाहिए एक बोल्ट जैसे ही एक बोल्ट की रीडिंग देगा उसको हम छोण देंगे इसके बोल्टेज को हमें धीरे-दीरे क्या करना है बढ़ाना और बोल्टेज को दीरे-धीरे बढ़ा करके संगत धौरा द्यान से समझिये पर 12 बोल्ट एसरे करेंगे और उसके संगत जैसे मैं बोल्टेज बढ़ाओंगा न यह जो micro ammeter है ना इसमें भी current का बायलू भी क्या होगा बदलेगा बढ़ेगा तो जब voltage बढ़ाएंगे तो current भी बढ़ेगा तो जैसे मैंने 10 volt पे कितना मेरा यह micro ammeter कितना reading दे रहा है उसको note कर लेंगे फिर हम 11 volt पर देखेंगे कि 11 volt पर हमारा कितना reading दे रहा है उसको हम note कर X पर हम क्या करेंगे बायटी Beb का voltage लिखेंगे जो यहां पर हमने जैसे मैंने कहा अभी 10 volt कहा 11 volt कहा 12 volt कहा ऐसे जो रहेगा उसको हम 1 पर ऐसे बना लेंगे और Y पर हम क्या करेंगे जो base current होगी आधार धारा होगी उसको हम base Y पर ऐसे हम बना लेंगे ठीक है data मतलब यहां प पर फिल कर लेंगे और उसके संगत कि हमें कितने बोल्ट पर कितना करेंट प्राप्थ हुआ है वो पॉइंट प्राप्थ कर लेंगे उन सारे पॉइंट को हमें करके आपस में मिला देंगे मिलाने से जो वक्र हमको प्राप्थ होगा उस वक्र को हम क्या कहेंगे निवेशी अ बोल सकते हैं कि bc equal to one volt ठीक दूसरा चीज है चलो हम देख लेते हैं कि क्या bc voltage को घटाने बढ़ाने से भी effect पड़ता है तो इसको check करने के लिए हम क्या करते हैं आपकी बार फिर से एक same process दो राएंगे इस वाले जो bve है इसके voltage को घटाय बढ़ाएंगे संगत धारा के मान को read करेंगे data जो है fix करेंगे उसी ग्राफ पे उसी ग्राफ पे हम इसको फिर से क्या करेंगे जो हमारा voltage आया रहेगा voltage, voltage को इधर हम और उसके बाद में जो संगाधारा का बैलू आया रहेगा उसको इधर और सारा बैलू जब मिलाएंगे तो हमको जो है graph कुछ इस तरह से प्राप्त होगा, ये वाला graph हमको प्राप्त होगा ये वाला graph, ठीक, हलांकि ये भी आपका अभिलाचनिक वक्र है, निवेशी अभिलाचनिक वक्र है ये भी निवेशी अभिलाचनिक वक्र है ये कितने बोल्ट पर है, एक बोल्ट पर है ये कितने बोल्ट पर है, दस बोल्ट पर कहां के voltage पर भाईया, ये है उस्तरजक और संग्राहक के voltage पर वो भी नियत बैलू के लिए ठीक तो ये तरह से हमको ये ग्राफ प्राप्त होगा अब अगर इन ग्राफ का अध्यन किया जाए तो हमें तीन पॉइंट निकल का सामने आएंगे तीन पॉइंट क्या है वो हम उसको भी डिसकस करेंगे ठीक पहला पॉइंट तो हमारा ये है कि प्रारंब में क्या है प्रारंब में जो हमारी बेस धारा है ध्यान से अगर देखो ग्राप के इस हिंसे को यहां से और यहां तक अगर ग्राप को ध्यान से देखो तो आपको लगेगा कि भाईया आई भी यहां तो जीरो नजर आ रहा है देखिए ग्राप के इस हिंसे को अ बढ़ाया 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 दसमालो 2 वोल्ट तक लेकर गए लेकिन सर्केट में जो बेस धरा है यह हमारा जो मिली माईक्रोमीटर लगा हुआ है यह अपना जीरो डिफलेक्शन दिखायेगा विकोज कोई करेंट नहीं फ्लो हो रही होगी है ना तो जब ये जीरो डिफ काहे हो रही है यह हम लोगों ने लास्ट टाइम में देखा था और यह सटन बोल्टेज था आपका क्या होता था पोटेंशियल बैरियर होता था जो करेंट के फ्लो होने से मना करता था यह हम लोग लास्ट टाइम में सेमी कंडक्टर जब हम उसका जो है डोपिंग पढ़ रह हमारा जो है आई बी यानि बेस धारा है वो भी दीरे-दीरे क्या होने लगती है बढ़ने लगती है और दीरे-दीरे बढ़ने के बाद में फिर देखते हैं कि बोल्टेज को हम चाहें जितना बढ़ाते जाते हैं आगे हम चाहें जितना बोल्टेज को बढ़ाते जाते हैं ब कोई बहुत ज्यादा प्रभाव इसका नहीं पढ़ता देखिये आगर हम आठ बोल्ट कर दे रहे हैं तो भी हमारा कोई ज्यादा प्रभाव नहीं पढ़ रहा आठ देंगे आपनेएजोन आजर हो कि ये द कामांब ग्राफ क्या है इस पॉइंट हमको यह पता चल जाता है कि एक सर्टेन बोल्टेज से कम जब तक हम BBE को अपलाई करते हैं तो हमारा बेस धारा जो होता है वो सूनी होता है उसके बाद में धारा धीरे-धीरे बढ़ना शुरू हो जाती है दूसरी चीज है हमने जो यहां पर रजिस्टेंस लगा है B by I होता है ना तो R बराबर जब B by I होता है तो हम यहां पर ऐसे लिख देते हैं डेल्टा कौन सी बैटरी लगी हुई है तो BBE लगी हुई है और I अपने पास क्या है डेल्टा IB है तो चेंज इन बेस करेंट और चेंज इन बोल्टेज BBE और उसके बाद में अपना किस पर constant BCE पर है ना चांस्टेंट BCE पर तो यहां से हम यह relative कर सकते हैं यह आपका दूसरा पॉइंट हो जाएगा इस से जो निसक्र से एतलेगा ठीक अपलाई करके जो है क्या करते हैं हमारा current IB current बढ़ता है ठीक है तो यह हमारा बस इतना ही हो गया निवेशी अभिलाचनिक वक्तर अब अगर हम बात करें निर्गत अभिलाचनिक वक्तर में तो ध्यान दीजिए अभी हमने पहले case में क्या किया था BCC को fix कर दिया था और उसके यह देखो मैंने यहां पर जहां पर मैंने पहले BBE ले लिया था इस ग्राफ में वहां पर अपकी बार हमने क्या ले लिया है BCE ले लिया है या आपके यह जो यहाँ पर बोल्ट मीटर लगाया हुआ है BCE तो इस बोल्ट मीटर में हम जो है बोल्टेज को धीरे-धीरे बढ़ाएंगे और बोल्टेज को जब धीरे-धीरे बढ़ाएंगे तो हम उसके संगत यहाँ पर जो करेंट बहेगी उसके संगत उस current को read करेंगे और हमारा जो यक्स अच्छ होगा यक्स अच्छ पर हम क्या करेंगे बैटरी BCE के voltage को represent कर देंगे कि कितने कितने step पर हमने बढ़ाया घटाया है और उसके संगत जो धारा हमको प्राप्थ होगी कि संग्रहाग धारा को हम वाई अच्छ पर डाटा से उसका रिप्रेजन्ट कर देंगे और उसके बाद में उस उन सारे points को मिला करके सारे points को मिला करके हम graph खीचेंगे तो जब हम graph खीचेंगे न तो graph हमको कुछ इस तरह से प्राप्थ होगा पहली बात है और यह तो लेकिन मैंने इसको कहा कि मैंने मैं इसको fix करूंगा तो मैं इसको पहले चलो 0 जीरो उस पर कर दे रहा हूं कि जब base current हमारा कितना है 0 है तो अब मैंने इसको किस पर fix कर दिया है इसका जो current apply मैंने इसमें किया है वह मानलो कि मैं पहले 0 ampere की current मैं इसको 0 micro ampere की current यहां पर मैं flow कर रहा हूं इसको उस पर fix कर दिये तो उस इस चित में हमें जो graph प्राप्त होगा ic और bce के बेच में वह इस तरह से प्राप्त होगा यह इस तरह से ठीक उसके बाद मैं अगर मैं इसको बढ़ा करके क्या कर दे रहा हूं 25 micro ampere पर कर दे रहा हूं तो देखी यह graph आपका यह इस तरह से प्राप्त होगा यह असल में क्या एक graph नहीं है यह आपका जो है एक दो तीन चार पांच graph है बाद समझ रहो ना यह जो आपका निर्गत अविलाच्छनिक वक्र है इसमें हमने पांच पांच निर्गत अविलाच्छनिक वक्र ड्रा किये हुए हैं बाद समझ रहो जैसे यहां निवेसी अविलाच्छनिक वक्र में मैंने दो नीवी इसी अविलाच्छनिक वक्र ड्रा किये थे वह ऐसे इस चीज को समझाने के लिए हमने 5 अविलाच्छनिक वक्र ड्रा किये हुए हैं ठीक है तो यह 5 अलग-अलग वक्र बता रहे हैं आई भी बराबर जीरो पर आपको इस तरह से ग्राफ प्राप्त होगा आई भी बराबर 25 माइक्रो एंपियर जब आप इसको फिक्स कर दोगे और बोल्टेज को घटा बढ़ाओगे कैसे बढ़ाओगे 5, 10, 15, 20 ऐसे करोगे तो उसके संगत आपको धारा जो प्राप्त होगी उन धाराओं को आप यहां से रीड करके उनके बीच में जब ग्राप खिंचोगे तो आपको यह इस तरह का ग्राप प्राप्त होगा इसी तरह से 50 माइक्रो एंपियर फिक्स कर दीजिए इसको और उसके संगत इसको बढ़ा कर घटा कर जो है ग्राप खिंचोगे IC और BCE के बीच में तो आपको ग्राप इस तरह से मतलब कहने का सेम कि सेम चीजें हमको प्राप्त हो रही है देखो आप देखोगे इसको ध्यान से तो आपको पता चलेगा कि एक सर्टेन सर्टेन बेस करेंट के लिए एक सर्टेन बेस करेंट के लिए यानि एक निश्चित आधार ध अदिशनी से thats i a task कमान प्राप्ट होटा हर ग्राफ यही मां प्रदर्सीत कर रहा है तो यह आपका हो जाएगा संग्र निवेज निजकत अभिलाचनीक हो जाएगा और उसके बाद में अगर इसी में आप धारा लब्ध की बात करो तो धारा लब्ध को पहली बात तो द्धारा लब दे कैंगा है कि जो संग्राहक धारा में परिवर्थन होता है और आधार धारा में परिवर्थन होता है उसी के अनुपात को क्या कहते है धारा लब्दी कहते हैं इसको बीटा से रेप्रेजेंट करते हैं तो यहां से आप धारा लब्दी भी निकाल सकते हो ठीक अब उसके बाद में अगर हम जो है, हमारा अंतरण अविलाचनिक वक्र जो होता है, अगर इसको हम खींचना चाहें, तो एकदम सरले भाईया, इसको क्या किया जाता है, कि एक फिक्स बैलू, कौन सा फिक्स बैलू, BCE, BCE के फिक्स बैलू पर, IC और IB के बीच में जो ग्राफ खींचा जाएगा, ध् आप नियत BCE, मतलब नियत BCE, माने ये हो गया, ठीक, दूसरा क्या चीज है, नियत BCE पर, IC, मतलब ये, संगरहक धारा, और IB, मतलब आधार धारा, इन दोनों के बीच में अगर ग्राफ खींचोगे, तो ग्राफ हमेशा आपको सरल रेखा में प्राप्त होगा, जैसे हमने ओम क नियम में खींचा था, ग्राफ उस तरह से कुछ ग्राफ हमको प्राप्त होगा, और ये ग्राफ में अगर आप इस रेखा की ढाल को देखोगे, इस रेखा की ढाल को देखोगे, तो ये ढाल जो होगा, वो प्रवर्धन गुडांक को प्रदसित करेगा, या आपका ये धार दो चीज मैंने आपको बताई निवेसी अभिलाचनिक वक्र निर्गत अभिलाचनिक वक्र और अंतरण अभिलाचनिक वक्र यह परिपत प्रतीक था यह तीनों के जो है आपके डायग्राम है तीनों वक्र है इनी वक्रों को क्या कहते हैं अलग अलग नाम दियें इसको निव अभिलाचनिक वक्र कहते हैं और यह हमारा जो है अंतरन अभिलाचनिक वक्र है ठीक है